हेलो, कक्षा ग्यारहवीं अर्थशास्त्र में आज हम लोग अध्याय क्रमांक सोलह, पंचवर्षीय योजनाओं के सामान्य लक्ष्य का अध्ययन करेंगे और इस पाठ का प्रारंभ करेंगे। पिछले अध्याय में स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था का अध्ययन हम लोगों ने किया था और ये देखा था कि कैसे जब हमें स्वतंत्रता मिली सन उन्नीस सौ सैंतालीस में तो हमारी अर्थव्यवस्था अर्धविकसित थी, गतिहीन थी, अर्थात बुरी हालत में थी। तो जैसे ही स्वतंत्रता मिली, हमारे देश के जो नेता थे और आर्थिक विशेषज्ञ थे, उनके सामने एक बहुत बड़ी समस्या थी कि ये जो घिसी हुई अर्थव्यवस्था है, गतिहीन अर्थव्यवस्था है, उसको पटरी पर कैसे लेकर आए, क्योंकि बहुत सारे काम थे जो किए जाने थे, प्राथमिकताएँ तय की जानी थी, स्वास्थ्य का अभाव था, शिक्षा की सुविधाओं का अभाव था, सड़क और रेल परिवहन का अभाव था, पेयजल की समस्या थी, खाद्यान्न की समस्या थी, सिंचाई की समस्या थी और बहुत सारी समस्याएँ थी। तो इन समस्याओं को कैसे निपटा जाए और इसके लिए आ, हमारे देश के नेताओं ने और जो योजनाकार हैं उन्होंने मिलकर पंचवर्षीय या आर्थिक नियोजन को अपनाने का सोचा, जिसके तहत एक लक्ष्य बनाकर प्राथमिकताओं को निर्धारित कर फिर उसको दीर्घकालीन उसकी योजनाएँ बनाकर उसको अमल में लाने के लिए सोचा। तो इसीलिए इन योजनाओं का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो इसीलिए इस अध्याय में हम लोग देखेंगे कि आर्थिक नियोजन अथवा विकास योजना किसको कहते हैं और इसमें किन-किन बातों को शामिल किया जाता है। ये जो आर्थिक नियोजन है ये लगभग बीसवीं शताब्दी की देन है और 1928 में सोवियत संघ में पहली बार नियोजन को आर्थिक विकास के साधन के रूप में अपनाया और वहाँ की पिछड़ी हुई कृषि तथा औद्योगिक व्यवस्था को आधुनिक औद्योगिक शक्ति में बदलने के उद्देश्य से योजना प्रारंभ की और वहीं से आर्थिक नियोजन की शुरुआत हुई। और श्री टी टी कृष्णमाचारी ने कहा है कि आध्यात्मिक क्षेत्र में जो महत्व ईश्वर का है, आर्थिक क्षेत्र में वही महत्व नियोजन का है और इसके माध्यम से उन्होंने आर्थिक नियोजन के महत्व को कहा, समझाया। तो आर्थिक नियोजन या विकास योजनाएँ का क्या अर्थ होता है, इसको अब हम लोग देखेंगे।
एक निश्चित समय में पूर्व निर्धारित उद्देश्यों व लक्ष्यों की पूर्ति के लिए अपनाए गए कार्यक्रम को आर्थिक नियोजन या विकास योजना कहते हैं। अर्थात लक्ष्य को निर्धारित करके उसको पूरा करने हेतु जो योजनाएँ बनाई जाती हैं, उसको ही आर्थिक नियोजन या विकास योजनाएँ कहते हैं। और इनके अंतर्गत जो भावी विकास के उद्देश्य होते हैं, उनको निर्धारित किया जाता है कि कौन-कौन से उद्देश्यों को हमको प्राप्त करना है और उनकी प्राप्ति के लिए आर्थिक क्रियाओं का एक केंद्रीय सत्ता द्वारा नियमन व संचालन होता है, जो कि केंद्र सरकार होती है हमारे देश में। इसके अंतर्गत अलग-अलग क्षेत्रों जैसे कृषि, उद्योग, सेवा आदि के लिए लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं और इन लक्ष्यों को एक निश्चित अवधि में प्राप्त करने के लिए स्ट्रैटेजी बोलते हैं, व्यूह रचना तैयार की जाती है या योजना बनाई जाती है और इसको केंद्रीय सत्ता के देखरेख में क्रियान्वित किया जाता है ताकि जो साधन हैं उनका सर्वोत्तम उपयोग हो सके और लक्ष्यों की प्राप्ति हो सके। तो इस प्रकार से ये आर्थिक नियोजन या विकास योजनाएँ कहलाती हैं। और इसकी परिभाषा में हम लोग डाल्टन की परिभाषा देखते हैं। कॉपी में आप लोग लिख लीजिए और उसको याद भी कर लीजिए। उन्होंने कहा है कि आर्थिक नियोजन अपने विस्तृत अर्थ में विशाल साधनों के संरक्षक व्यक्तियों द्वारा निश्चित लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु आर्थिक क्रियाओं का इच्छित निर्देशन है। तो इस परिभाषा को आप लोग लिख भी लीजिए और याद भी कर लीजिए। अब हम लोग देखेंगे कि आर्थिक नियोजन या विकास योजनाओं की क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं और उसकी करीब 10 विशेषताएँ हमारी पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है, जिसको हम लोग बारी-बारी से देखेंगे। सबसे पहले होता है निश्चित उद्देश्य। आर्थिक नियोजन किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। नियोजन का उद्देश्य भिन्न-भिन्न देशों में भिन्न-भिन्न हो सकता है, परंतु कुछ निश्चित उद्देश्य को रखकर ही नियोजन किया जाता है, जैसे कि उत्पादन में वृद्धि, आर्थिक जीवन में स्थायित्व और वितरण में समानता। तो आर्थिक नियोजन के उद्देश्य होते हैं और ये भिन्न-भिन्न देशों में वहाँ की परिस्थितियों को देखते हुए अलग-अलग हो सकते हैं। आर्थिक नियोजन की जो दूसरी विशेषता है कि साधनों का सदु अधिकतम उपयोग किया जाता है, अर्थात जो उपलब्ध साधन हैं उनको विवेकपूर्ण ढंग से इस प्रकार इस्तेमाल किया जाता है ताकि उनका अधिकतम उपयोग किया जा सके।
तीसरी विशेषता होती है कि केंद्रीय नियोजन सत्ता होती है जो इस आर्थिक नियोजन का संचालन करती है। नियोजित अर्थव्यवस्था का प्रधान लक्षण है कि इसका संचालन एक केंद्रीय नियोजन अधिकारी द्वारा किया जाता है। भारत में नियोजन के संचालन हेतु सरकार द्वारा योजना आयोग की नियुक्ति की गई है, योजना आयोग बनाया गया है। इसके अध्यक्ष स्वयं प्रधानमंत्री होते हैं, उपाध्यक्ष का चयन किया जाता है। और ये जो योजना विभाग होता है, इसको वर्तमान में नीति आयोग कहा जाता है। और वर्तमान में इसके जो उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार हैं और अध्यक्ष जो हैं स्वयं प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं। ये जो योजना विभाग होता है वो देश की प्राथमिकताओं को निर्धारित करता है और आर्थिक क्रियाओं में समन्वय स्थापित करने का कार्य करता है, उनके लिए योजना बनाता है और उसको पूरा करने के लिए उपलब्ध साधन उपलब्ध कराता है। चौथी विशेषता है कि ये एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है। नियोजन का कार्य तभी सफल हो सकता है जबकि यह दीर्घकालीन हो। अल्पकालीन योजना भी इसका एक भाग हो सकती है, लेकिन अधिकांश देशों में दीर्घकालीन योजना ही तैयार किए जाते हैं। हमारे देश में पंचवर्षीय योजनाएँ तैयार की जाती हैं, अर्थात पाँच वर्षों को ध्यान में रखकर योजनाएँ बनाई जाती हैं। पांचवा जो है एक निश्चित समय के लिए बनाई जाती है, निश्चित अवधि के लिए बनाई जाती हैं। ये जो आर्थिक योजनाएँ हैं या विकास की योजनाएँ हैं, और इस अवधि के अंदर ही जो लक्ष्य निर्धारित किया जाता है और जो प्राथमिकताएँ होती हैं उनको पूरा करने का प्रयास किया जाता है। छठवां है सरकारी उपक्रम। ये जो आर्थिक नियोजन होता है या योजना विभाग होता है, ये सरकारी व्यूह रचना का एक भाग होता है और इसको सरकारी कार्यक्रम के रूप में ही अपनाया जाता है। और जो मुख्य सरकार होती है, केंद्र सरकार होती है, वही इसका क्रियान्वयन और संचालन करती है। सातवां है आय का समुचित वितरण। आर्थिक नियोजन का उद्देश्य राष्ट्रीय आय का समुचित वितरण हो, ये होता है। इसके लिए धनी व्यक्तियों पर प्रगतिशील कर लागू किया जाता है। निजी संपत्ति के अधिकार को प्रायः समाप्त करने का प्रयत्न किया जाता है और राष्ट्रीय आय का वितरण समाज के बीच उनकी आवश्यकताओं के अनुसार ही किया जाता है। अर्थात जो धनी लोग हैं उन पर ज़्यादा कर लगाया जाता है और उस कर को जो गरीब लोग हैं उन पर खर्च किया जाता है।
आठवां, नियंत्रण। आर्थिक नियोजन में सरकार उत्पादन, विनियोग, उपभोग, मूल्य आदि पर नियंत्रण लगाती है। निजी उद्योगों और संस्थाओं को भी सरकारी निर्देशों का पालन करना पड़ता है। सरकार स्वयं भी खुद नए नए उद्योग और संस्थाएँ स्थापित कर सकती है। स्वतंत्रता के बाद हमारे देश ने ऐसा किया गया, परंतु अब धीरे धीरे सरकार इसका विनियोग या डिसइन्वेस्टमेंट करती जा रही है। नौवां इसकी विशेषता होती है कि सामाजिक लाभ के उद्देश्य को प्रोत्साहन दिया जाता है। व्यक्तिगत लाभ के स्थान पर सामाजिक लाभ को प्राथमिकता दी जाती है इसके अंतर्गत। जो अंतिम बिंदु है वो है वर्ग संघर्ष का अभाव। यदि पूर्ण रूप से नियोजित अर्थव्यवस्था की जाती है तो वहाँ वर्ग संघर्ष का अभाव होता है। कारण यह है कि मजदूरों एवं अन्य निम्न वर्ग के लोगों की न्यूनतम आवश्यकताओं को ध्यान में रखा जाता है। सभी लोगों को काम का समान अवसर मिलता है, इससे सभी संतुष्ट रहते हैं और ऐसी व्यवस्था की जाती है, ऐसा नियोजन किया जाता है, ऐसी योजनाएँ बनाई जाती हैं। इसीलिए वर्ग संघर्ष अर्थात अमीर और गरीब के बीच में संघर्ष कम होता जाता है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में हम लोग आर्थिक नियोजन या विकास योजनाओं का अर्थ देखा, परिभाषा भी देखा और उसकी दस प्रमुख विशेषताओं का अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम लोग इसकी आवश्यकता और महत्व को देखेंगे।